प्रक्रिया चालू हो गई है और हम पिछले दो दिन पहले हम लोग नामांकन फ़ाइल किए हैं और बहुत उत्साह के साथ हम लोग हमारे सारे कार्यकर्ताओं के साथ हम जशपुर
दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद, जोहार। मैं हूँ राजेश पांडे और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Munaadi Chaupal. तो आज हम हैं पत्थलगांव में और पत्थलगांव में छत्तीसगढ़ के सीनियर विधायक रामपुकार सिंह जी के घर के पास हैं और हमारे साथ हैं आरती सिंह जी, उनकी बेटी, जो काफ़ी लंबे समय से पॉलिटिक्स में हैं और अभी वर्तमान में जिला पंचायत के सदस्य हैं। लोकसभा का चुनाव भी वो लड़ चुकी हैं और नगर पंचायत के अध्यक्ष भी रही हैं यहाँ की। तो चुनाव की क्या तैयारी है, किस तरह का आ, सब कुछ चल रहा है, इस बारे में जानने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं आरती सिंह जी। आरती सिंह जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Munaadi Chaupal में।
जी जी, धन्यवाद आपको।
पहले तो आप ये बताएँ किस तरह की तैयारी चल रही है पत्थलगांव में?
छत्तीसगढ़ में चुनाव की प्रक्रिया चालू हो गई है और हम पिछले दो दिन पहले हम लोग नामांकन फ़ाइल किए हैं और बहुत उत्साह के साथ हम लोग हमारे सारे कर्ताओं कार्यकर्ताओं के साथ हम जशपुर गए और नामांकन फ़ाइल किए और आगे की कार्रवाई के लिए अब बूथ लेवल तक हमारे कार्यकर्ता कैसे जाएँगे, हमारी किन चीज़ों को लेके जाएँगे, इस दिशा में हम बहुत जल्दी का कार्यालय का उद्घाटन करके और आगे चुनावी गति को तेज़ करेंगे।
आरती जी, इस बार हम जब जा रहे हैं पब्लिक के बीच में तो किन मुद्दों को लेकर के जा रहे हैं? पब्लिक पब्लिक के मुद्दे क्या हैं?
हमारे पास दो महत्वपूर्ण बातें हैं। पिछले पाँच छः सालों तक हमारी भूपेश जी की सरकार रही है और भूपेश जी की जो योजना रही है, सरकार की योजना रही है, सभी आम लोगों तक उनकी योजना गई हुई है। चाहे वो धान खरीदी की बात हो, चाहे अपन शिक्षा के क्षेत्र में आत्मानंद स्कूल की बात हो या महिलाओं के विकास की बात हो या फिर युवाओं के लिए हम विभिन्न योजनाओं के तहत उनके तक अपनी उपस्थिति हमने दर्ज कराई है। शासन की योजनाओं को लेके हम जाएँगे और उनको आश्वस्त भी करेंगे कि आने वाले समय पे हमारी सरकार बनेगी तो निश्चित अन्य मुद्दों की तरह पिछले सरकार में जो काम हुआ हमारी भूपेश जी की सरकार में, तो आने वाला भी हमारी जो सरकार आएगा उसमें भी अच्छी काम होगी। और दूसरा हमारा खुद का प्रत्याशी होने के नाते हम प्रत्याशी हमारे माननीय राम पुकार जी हैं, उनकी जो पूरे विकास को लेके उनकी एक सजगता रही है और क्षेत्र में उनका लगातार भ्रमण रहा है और बुनियादी चीज़ों पर वो निरंतर अपनी ओर से प्रयास करते रहे हैं, उन सब चीज़ों को हम लोग लेके जाएँगे।
भाजपा भाजपा ये आरोप लगाती है कि पत्थलगांव का कोई विकास नहीं हुआ, लुडेक में टोमेटो प्रोसेसिंग प्लांट तक की स्थापना नहीं हो पाई, तो ये किस तरह का डेवलपमेंट है?
हम यदि ग्रामीण स्तर पे बात करें तो हमारे यहाँ इस पंचवर्षीय में भी बहुत सारे काम हुए हैं। बुनियादी चीज़ों को के अलावा भी जैसे हमारे यहाँ कोतबा में अपन उद्यानिक एग्रीकल क्या है
उद्यानिक।
कॉलेज है, उसकी हम वहाँ पे स्थापना किए हैं। तहसील में बागबहार में उप तहसील की घोषणा हमारी सरकार ने की है। ऐसे बहुत सारे काम इस पंचवर्षीय में हुए हैं। और दूसरी बार यदि बीजेपी के लोग कहते हैं कि विकास नहीं हुआ तो एनएच पे वो क्यों चुप रहते हैं? एनएच के लिए हम पिछले दस सालों तक भी हम लोगों ने काफ़ी इस दिशा में भी हमने आवाज़ उठाई, लेकिन आज तक उसको लेके हम यहाँ की जनता परेशान है और अभी तक उस पर काम तो हुआ नहीं है। तो उन सब मुद्दों पे वो क्यों प्रकाश नहीं डालते हैं?
आरती जी, अब तो एक तो राम पुकार जी की बेटी भी हैं और अब अब, अब जनप्रतिनिधि भी हैं, लोकसभा के चुनाव भी लड़ चुकी हैं। तो सवाल तो आपसे भी बनता है कि यहाँ के दो मुद्दे हैं पत्थलगांव के, एक तो पत्थलगांव का जिला बनाया जाना, दूसरा जो यहाँ के जो किसान हैं टोमेटो प्रोसेसिंग प्लांट की मांग कब से कर रहे हैं, तो दो मुद्दे अभी तक यहाँ पूरे नहीं हो पाए। तो इन मुद्दों का कितना असर होगा? क्या लोग आपके पास आते होंगे इस बात को तो बोलते भी होंगे?
आने वाले समय पे इन मुद्दों को हम ध्यान में रखेंगे और उसको पूरा कराएँगे अपन।
नहीं तो ये जिला बनने में जो दिक्कत आई, ए, मतलब लोग अभी कुछ दिन पहले काफ़ी एक सोशल मीडिया कैंपेनिंग चल रहा था कि राम पुकार सिंह ने जिला नहीं बनवाया, आ, मतलब पहले घोषणा की थी, घोषणा पत्र में शामिल था, उसके बाद भी नहीं हो पाया। तो इसको आप पब्लिक को क्या बताएँगे अगर पब्लिक पूछती है तो?
घोषणा पत्र में ऐसा कोई वो नहीं था, ये हमारी ज़रूर मांग रही कि हम जिला बनाने में दिशा में प्रयासरत रहेंगे और हमारे प्रयास में कोई कमी भी नहीं रही। माननीय विधायक जी लगातार भूपेश बघेल जी से अपनी बात रखते रहे हैं और उनके तरफ से भी जैसे यहाँ पे भेंट वार्ता में आए हुए थे और पत्रकारों के तरफ से भी आवाज़ आया था कि जिला का मांग है और जिला की पूर्ति आप कब करेंगे, तो अपने माननीय भूपेश बघेल जी भी बोले थे कि जो हमारे अभी नए घोषणा में जो जिला आए हुए हैं उसकी हम व्यवस्था या उसमें अपन एक सेटअप बैठाने की में काम कर रहे हैं और आने वाले समय पे हम आगे बढ़ेंगे। मेरे कहने का मतलब उन्होंने भी इस बात को कभी नहीं कहा है, अपनी तरफ से उनकी सहमति हम लोगों को मिलती ही रही है। आने वाले समय पे इसमें अपन और तेज़ी से काम करेंगे।
क्योंकि जिला जिला का सवाल इसलिए ये बनता है क्योंकि राम पुकार जी काफ़ी मतलब अगुवाई किए थे इस आंदोलन का और वो खुद चाहते थे इस बात का। कई बार हमसे उनके बात भी हुई उनसे, उन्होंने खुद इसकी पैरवी की थी कि जिला यहाँ पर बनना चाहिए, लेकिन उनके चाहने के बावजूद भी अगर दिक्कत आती है तो पब्लिक के बीच में फिर क्या, अगर वो चाह रहे हैं, उनकी मंशा है कि वो जिला बननी चाहिए। कई बार हमसे भी उनसे बात हुई, इंटरव्यू भी लिए, ये मुद्दा हमने उठाया था तो उन्होंने कहा था कि नहीं जिला यहाँ पर बनना चाहिए, लेकिन दिक्कत कहाँ पर आई जानना ये है, दिक्कत कहाँ पर आती है?
नहीं, अपनी तरफ से प्रयास में कोई कमी नहीं किए हैं, लेकिन हो सकता है कोई तकनीकी कोई बातें होंगी जिसकी वजह से नहीं हो पाया। आने वाले समय पे अपन फिर से प्रयास करेंगे।
इस बार यहाँ सांसद गोमती साय चुनाव मैदान में है, कितना बड़ा चैलेंज है?
हम तो वैसे चुनाव मैदान में उतरे हैं। चुनाव किसी भी तरीके से मतलब हम कम नहीं मानते, बहुत सभी पहलुओं को लेके हम चुनाव मैदान में उतरेंगे। जहाँ तक सांसद गोमती साय जी की बात है, तो सांसद रहते भी इस क्षेत्र में उनका दौरा नहीं हुआ और उनके विकास कार्यों को हम नहीं देख पा रहे हैं और दूसरी तरफ़ हम लगातार पाँच सालों तक हमारे कार्यकर्ताओं के, हमारे आम लोगों तक हम पहुँचते रहे हैं। तो तुलनात्मक दृष्टि से तो हम उनको थोड़ा सा इस क्षेत्र में कभी हम भ्रमण वगैरह करते उनको नहीं देखे हैं तो थोड़ा सा कोई चुनौती वाली बात तो नहीं है।
अच्छा आरती जी, लगता नहीं है जैसे गोमती साय यहाँ चुनाव लड़ रही हैं, आपने भी यहाँ से दावेदारी किया था, तो लगता नहीं है कि आप आप रहते तो बेहतर और टक्कर दे सकती थी?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हम हाईकमान जिस किसी को भी टिकट दिया है, हम अच्छे से चुनाव प्रचार करेंगे और उनकी उम्मीदों पे हम यहाँ से प्रत्याशी जिता के भेजेंगे और खरे उतरेंगे।
लेकिन लेकिन मनसा तो होगी ना चुनाव लड़ने की आपकी भी।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, चूँकि मैं उनकी बेटी भी हूँ तो ऐसी कोई बात नहीं रही।
तो ये थी आरती सिंह जी, राम पुकार सिंह जी की बेटी। इनका कहना है कि मुद्दे तो मुद्दे तो कई सारे हैं और सारे मुद्दों को सुलझाया जाएगा, वक्त आएगा तो। कुछ मुद्दे छूट गए हैं, वो चुनाव के बाद।